नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ वो है वशीकरण का मंत्र। आपने बिल्कुल ठीक और एकदम सही सुना। कागज पर लिखकर आप किसी का भी कर सकते हैं वशीकरण, चाहे वह वशीकरण किसी भी प्रकार का हो। और सबसे खास बात, इस वशीकरण में कोई खर्चा नहीं है। आप किसी से प्यार करते हो, किसी को वश में करना चाहते हो, या फिर आपका प्यार किसी दूसरे के साथ बात करता हो, या आपके प्रेमी या प्रेमिका आपसे बात नहीं करते हो, आपको फेसबुक, व्हाट्सएप सभी जगह से ब्लॉक कर दिया हो, आपका नंबर भी ब्लॉक कर रखा हो और आपका प्यार आपसे बात बिल्कुल नहीं करना चाहता हो, तो पहले करती थी अब नहीं करती है, या फिर घरेलू समस्या है, तो किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम यानी समस्या, घर वाले शादी के लिए नहीं मान रहे हैं, उसके घर वाले आपको बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं, आप उनको वश में करना चाहते हैं, या कोई औरत है या कोई आदमी है, आपका पति किसी दूसरी औरत के चक्कर में है या आपसे बिल्कुल बात करना पसंद नहीं करता है, आप अपने पति की जिंदगी से उस लड़की को निकालना चाहते हैं और अपने पति को अपनी जिंदगी में दोबारा वापस लाना चाहते हैं, आप दुश्मन को वश में करना चाहते हैं, तो भी यह उपाय कारगर सिद्ध होगा। यह वशीकरण है। मैं आपको बताना चाहूंगी कि इस वशीकरण को उन्हीं लोगों को करना चाहिए जो अपने जीवन में बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, उनके प्यार ने उनसे बात करनी बंद कर दी है, नंबर ब्लॉक कर दिया है, व्हाट्सएप से ब्लॉक कर दिया है, मतलब कुल मिलाकर हर तरीके से संपर्क करना बिल्कुल बंद कर दिया है। तो सबसे पहले आपको एक लाल रंग का मार्कर लेना होगा। जी हाँ, एक लाल रंग का मार्कर आपको लेना होगा। उसके बाद आपको लेना होगा एक सफ़ेद रंग का कागज़, और कागज़ आपको बिल्कुल इस साइज़ का लेना होगा, यानी कि कागज़ छोटे साइज़ का लेना होगा, क्योंकि इस कागज़ को हमें जलाना पड़ेगा और उसकी राख ज़्यादा बनेगी। अगर कागज़ बड़ा होगा तो आपको छोटे से कागज़ का टुकड़ा लेना है, क्योंकि छोटे से कागज़ लेने से आपको बहुत आसान रहेगा ये उपाय। आपको एक मंत्र बताऊंगी, आपको उस मंत्र को इस कागज़ के टुकड़े पर लिखना है। तो चलिए मंत्र मैं आपको बताती हूँ। आपको लिखना होगा इस कागज़ के टुकड़े पर ओम श्री वर वृद्धो सर्व जन वस्मन्यम स्वाहा। जी हाँ, बिल्कुल, आप इस मंत्र को इस तरीके से इस कागज पर लिखें। मंत्र है ओम श्री वर वृद्धो सर्व जन वसन्यम स्वाहा। अब इस मंत्र को लिखने के बाद इस कागज को आपको चार बार फोल्ड करना होगा। वन, टू, थ्री और फोर। इस तरीके से आप इसको फोल्ड कर दें। और ऐसा फोल्ड करने के बाद आपको इसको वॉलेट में नहीं रखना, क्योंकि वॉलेट चमड़े का बना होता है। आपको सिर्फ इस कागज को तीन घंटे तक अपने पास रखना है और तीन घंटे के बाद इसको जला देना है। जलाने के बाद जो इसकी राख बचती है उसको आप चाय में, पानी में या फिर चॉकलेट या फिर किसी खाने में डालकर उस व्यक्ति को खिला दें जिसको आप वश में करना चाहते हैं। उस व्यक्ति को खिलाने पिलाने के बाद इस बात का पता नहीं चलना चाहिए। कोई भी हो, महबूबा हो, बॉस हो, पत्नी हो, पति हो, प्रेमी हो, कोई भी हो, आप उसको इस उपाय से अपने वश में कर सकते हैं। जिसका भी vashikaran आप करना चाहते हैं, आपको उसके लिए मंत्र बहुत ही कारगर सिद्ध होगा। जो मंत्र आपको मैंने बताया है, इस उपाय को आप इस मंत्र के साथ करें, आपकी समस्या दूर हो जाएगी। अगर आप इस उपाय को करने में बिल्कुल सोच रहे हैं कि कोई परेशानी हो रही है, उपाय नहीं समझ आया है, उपाय करने की क्रिया विधि नहीं समझ आई है, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो नंबर आपकी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, आप इन नंबरों पर 24 घंटे में किसी भी समय हमारे गुरुजी से संपर्क कर सकते हैं और प्राप्त कर सकते हैं ये मंत्र और ये उपाय। ठीक प्रकार से उपाय कर लेने से आपकी समस्याएं 100% तक दूर हो जाएगी और आप जिसको वश में करना चाहते हैं उन्हें वश में भी कर पाएंगे। और साथ ही यदि आपको उन्होंने ब्लॉक किया है, आपसे बात नहीं करते हैं, व्हाट्सएप से ब्लॉक कर दिया है, या फिर आपसे संपर्क नहीं करना चाहते हैं, या फिर आपकी शक्ल तक देखना पसंद नहीं करते हैं, तो इस उपाय को अवश्य करें। तो आपको यदि कोई भी समस्या आ रही है तो अब आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाएं, क्योंकि आप इन नंबरों पर 24 घंटे में किसी भी समय हमारे गुरुजी से संपर्क कर सकते हैं और प्राप्त कर सकते हैं वह उपाय जिसको करने से आप कर सकते हैं किसी का भी vashikaran. तो इन नंबर्स को नोट कर लें और इन नंबरों पर कॉल करके आप विधि या उपाय कुछ भी जान सकते हैं। फिलहाल आपसे चाहूंगी आज्ञा। जय माता दी।